आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि वन्य का विलोम शब्द क्या होता है और इसका आर्थ क्या होता है और साथ में हम कुछ उधारन वाक्यों से भी इसे और अच्छा से समझेंगे तो सबसे पहले वन्य का आर्थ समझते हैं वन्य का आर्थ होता है जंगली वन में रहने वाला या वन से संबंधित यानिकि वन या जंगल से संबंधित कोई चीज होती है या वहां की कोई चीज या कोई वस्तू या कोई जानवर होता है तो उसको हम वन्य कहती है तो वन्य का विलोम शब्द यानि कि विप्रित आर्थक शब्द हो सकता है पालित या ग्रहस्त पालित का मतलब होता है जो पालतु हो यानि कि जैसे कोई जंगली जानवर या पालतु जानवर या फिर इसको ग्रहस्त भी कह सकते हैं तो पालित या ग्रस्ट का आर्थ होता है, पाला हुआ या पालन किया हुआ, याने कि जो घर पर रहता हो या घर का हो, तो आईये अब हम वन्य और पालित या ग्रस्ट को कुछ उधारन वाकियों से समझें, जैसे कि आप कह सकते हैं कि वन्य जीव संद्रक्षन जरूरी है, य ये फिर आप कह सकते हैं कि ग्रहस्त जीवन और वन्य जीवन में बहुत अंतर होता है। ये फिर आप कह सकते हैं पालित पशु या पाल्तु पशु घर में आरामजे रहते हैं जबकि वन्य पशु स्वतंतर होते हैं। अब आप किसी भी word का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतु बकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को करें और बैल आइकन को प्रेस करें